सिता गुरूप अफ एजूकेशन ने फिर रच्टीया थिहास यूपी बोड हाइ स्कूल परिक्षाफल में प्राची निगम इंट्रिमीडियेट परिक्षाफल में सुभम वर्मा ने किया यूपी टॉप यूपी की टॉप टैन लिस्ट में हाई स्कूल वा इंट्रेमेडियेट के 19 और यूपी की टॉप 20 में 47 मेधावियों ने जगहे बना कर रच्टिया इतिहास गत्वार्स हाई स्कूल में प्रियांसी सोनी ने किया था यूपी टॉप अपने बच्चों के जवल भविश्ची के लिए स्टीता गुरूप आप एजूकेशन महमुदाबाद की यूपी बोर्ड की शाखा और सीबी एससी बोर्ड इंग्लिस मेडियम ब्रांच में आज ही कराएं प्रवेश रिफाइंड ओल और प्रोसेस जैसे अनहल्दी ओल्स ने तो जैसे पूरे मार्केट पर कबजा ही कर लिया है मगर अब आप इसकी चिंता ना करें क्योंकि आ गया है वंश कोलू का प्योर सरसो कच्ची घानी ओल लकडे कोलू मेथर से तैयार ये है नाच्रल और हेल्दी भी वंश कोलू प्योर सरसो कच्ची घानी ओल के साथ वंश कोलू तेल सही मिलेगा यही नमस्कार स्वागत है आपका इंडिया पर और आपके साथ मैं हूँ प्रियान शुमिस्रा देश में भीषण गर्मी के बीच शनिवार को लोगसभा चुनाओ का अंतिम साथवे चरण का मदान यूपी की 13 सीटों सही देश की 57 लोगसभा सीटों पर पूरा हो गया है 2024 के इस लोगसभा चुनाओ के बीच एक दुखत तजबीर भी सामने आई है देश के इतिहास में या शायद पहला मौका होगा जब लोगसभा चुनाओ के दौरान कई मदान कर्मी गर्मी के कारण आसमय काल के गाल में समागे इनकी मौत हीट वेव से होनी बताई जा रही है सियासत में पारा हाई होने के साथ साथ इस बार गर्मी का पारा भी अपने उच्चतम इस्तर पर है रोज तापमान अपने नए नए रिकार्ड तोड रहा है अब तक केवल गर्मी के करण देश में सैक्लों लोगों की जान जा चुकी है इन मौतों में वे मदान कर्मी भी शामिल हैं जिनोंने भारत जैसे दुनिया के सबसे बड़े लोगतांतिरिक देश के सबसे बड़े त्योहार को संपन कराने में अपना महत्पूर्ण योगदान दिया देश में 2024 काया चुनाओ राजनीतिंग माईनों में काफी एहम मना जा रहा है लेकिन चुनाओ आगे बढ़ने के साथ साथ जिस तरह गर्मी ने प्रचन रूप धारर किया है मना जा रहा है जिसकी वज़े से चुनाओ प्रतिशत प्रभावित हुआ इन सब घटनाओ के बीद चुनाओ की टाइमिंग और चुनाओ में किये गए इंतजामों पर बड़े सवाल खाड़े होने लगे हैं लोगों का कहना है कि क्या चुनाओ के लिए यह सही समय था वा तब भी जब लगबक सभी को इस बात का अंदाजा था कि इस साल मई जून क के महिने में गर्मी कई रिकार्ट तोडने वाली है क्या चुनाओ की इन तारीकों को आगे पीछे नहीं किया जा सकता था हो सकता है तब इस बार के चुनाओ में मदान प्रश्चत भी बड़ा होता क्योंकि कम मदान प्रश्चत को देखते हुए यही माना जा रहा है कि चु इसलिए क्योंकि बताया जाता है कि शुकरवार को पूरवानचल में 26 मढदानकर्मियों की म॔त हो गई इसी तरह उत्तर भारत में गर्मी और लू के करण कई मढदानकर्मियों की मौत हो चुकी है और कई अस्पतालों में भड़ती हैं लोगों का मानना है कि यदि इस भीशल गर्मी में मद्दान कर्मियों के लिए बेहतर व्यवस्था मुहिया कराई जाती तो शायद इस तरह के हालात नहीं उत्पन होते हैं शुरू हो चुका है काउंटिंग का काउंडाउन चार जून को मिलेगी नई सरकार आई इंडिया पर देखें असी सीटों का हाल मतगलना की महा काउरिज चार जून को सिर्फ और सिर्फ आई इंडिया पर खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया